सुट्रिस्टाइल रेजेंट वाई पी एश्बी स्टूडियो एच डी जिसके डारेक्टर विस्टु भाई आर्पी एफ तेगला राम्नकर से जिसके राइटर अजब सिक्वघिल पेहट वाले सुट्रियो निए संध्या चौदरी के वाज में क्या लिक्या रशी किदा रा ओ रात के फोन लगावेगी छोरी फोन लगावेगी ए मम्मी पापा के हाटन से लट पड़वावेगी राक के फोन लगावेगी छोरी फोन लगावेगी ए मम्मी पापा के हादन सलट पड़वावेगी और सुले बहन मेरे से के के कहता है वो लगाव आठ वजे मैं कोचिक पड़के अपने घर पे आऊं रहे मैं अपने घर पे आऊं आठ वजे मैं कोचिक पड़के अपने घर पे आऊं रहे मैं अपने घर पे आऊं सब के सास में खाना खाके जल्दी से सो जाऊं रहे मैं जल्दी से सो जाऊं मोई तू लवर बनावेगी लवर बनावेगी ए मम्मी पापा के हादन सलट पड़वावेगी छोरी भोन लगावेगी लात में भोन लगावेगी ए मम्मी पापा के हादन सलट पड़वावेगी मिलो हो तो सुन ले छोरी तू होटल में आना रहो तू मिलो हो तो सुन ले छोरी तू होटल में आना रहो तू होटल में आना रहो तू होटल में आना हम साथ में खावे खाना मोई तू घर बुलवावेगी ए मम्मी पापा के हादन सलट पड़वावेगी कर दो बना रहो तू हो तू हो तू होटल में आना रहो तू होटल में आना रहो तू पड़व तू यह खा़वावेग्स और सुन्लो आजब सिंग जी आजब सिंग पे हटवारे की लिखे कलमिया प्यारी रह योड लिखे कलमिया प्यारी वाकी फेन है दुनिया सारी आसे छोड़ के प्यारी रह तू इकली कहां को चारी अजब सिंग पे हटवारे की लिखे कलमिया प्यारी रह योड लिखे कलमिया प्यारी वाकी फेन है दुनिया सारी आसे छोड़ के प्यारी रह तू इकली कहां को चारी कि संध्या दाने गावेगी संध्या दाने गावेगी ए मम्मी बापा के हाथान से लट पड़वावेगी छोरी फोन लगावेगी डात में फोन लगावेगी ए मम्मी बापा के हाथान से लट पड़वावेगी ए मुम्मी पापा के हादं सलच पड़वा वे नीरी पेरण